इस क्लास में derivatives के कुछ एडवांस लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे और उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, मल्टीपल करेक्ट आंसर होगा इसका। एफ ऑफ एक्स दिया है sine inverse of sine x, then f dash x is, option one दिया है one for all x, option two दिया है minus one for all x, minus one in second and third quadrant और वन इन फोर्थ क्वाड्रेंट। तो अगर मैं प्रॉपर्टी की बात करूं साइन इनवर्स साइन एक्स की, तो साइन इनवर्स साइन एक्स इसकी वैल्यू एक्स होती है if x belongs to minus pi by two से पाई बाई टू। इसकी वैल्यू पाई माइनस एक्स होती है if x belongs to pi by two से लेकर के थ्री पाई बाई टू तक, और इसकी value x minus two pi होती है if x belongs to three pi by two से फाइव पाई बाई टू तक। <clears throat> तो अगर मैं बात करूं क्या ये वन सभी x के लिए होगा, तो ये ऑप्शन सीधा कह रहा है नहीं। मतलब अगर x, x आता है तो for all x, for all x मतलब for all x belongs to R, तो वन तो उसका डेरिवेटिव हो नहीं रहा, x तो हमेशा आएगा नहीं।
क्या ये माइनस वन होगा सभी एक्स के लिए? नहीं, तो ये फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएँगे, सेम रीजन है। क्या ये सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस वन होगा इसका डेरिवेटिव? हाँ, क्यों? क्योंकि sine inverse of sine x equal to pi minus x if x belongs to pi by two से लेकर के थ्री पाई बाई टू तक जाता है। तो अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करने जाऊँगा d by d x of sine inverse of sine x, तो मुझे सेम डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा पाई माइनस एक्स को, और इसका आंसर था माइनस वन होगा। तो फ-, ये थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। फोर्थ ऑप्शन की भी बारी आती है तो वो भी करेक्ट ही है। क्यों? क्योंकि सेम रीजन है। जहां पे यहाँ पे कर देता हूं sine inverse of sine x equal to x minus two pi if x belongs to three pi by two से पाई बाई टू। तो अगर डिफ्रेंशिएट करने जाऊंगा तो d by d x of sine inverse of sine x differentiation of x minus two pi और इक्वल टू वन। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में भी ये, तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे और क्वेश्चंस करेंगे। <clears throat> स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, तो स्टेटमेंट वन बोल रहा है for f of x equal to sine x, f dash at pi equal to f dash at three pi, और for f of x equal to sine x, f of pi equal to f of three pi. तो मैं अगर एफ डैश एक्स निकालूं इसका तो कॉस एक्स आता है, तो एफ डैश एट पाई मतलब cos of pi equal to minus one, f dash at three pi तो cos of three pi again minus one. तो सही है, स्टेटमेंट वन सही है, और इसका स्टेटमेंट टू था ये। बात आती है साइन एक्स की, तो f of x equal to sine x है, तो एफ ऑफ पाई जीरो होता है और एफ ऑफ थ्री पाई भी जीरो होता है, तो दोनों ही इक्वल हैं और दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट।
दोनों ही स्टेटमेंट ट्रू है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो इसका कोई इशू नहीं है। <clears throat> आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन हालाँकि कोई जरूरत नहीं थी एडवांस में डालने की। Y equal to cos inverse of a square minus x square upon a square plus x square sine inverse of 2ax upon a square plus x square. Find dy by dx. तो इजी है, कोई दिक्कत नहीं है सॉल्व करने के लिए। देखिए कैसे करते हैं। आ, put x equal to a tan theta, तो ये हो जाएगा y equal to cos inverse of a square minus a square tan square theta upon a square plus a square tan square theta plus sine inverse of 2a a tan theta upon a square plus a square tan square theta. तो cos inverse of, ध्यान से देखा जाए तो ए स्क्वायर कॉमन है, ए स्क्वायर नीचे से भी कॉमन है, तो वो कट जाएगा, तो केवल बचेगा one minus tan square theta, one plus tan square theta, sine square sine inverse of, यहाँ पे भी वही हाल है, तो two tan theta one plus tan square theta, तो कॉस इनवर्स ऑफ, ये कॉस टू थीटा का फॉर्मूला है और ये साइन टू थीटा का फॉर्मूला है। तो basically sine inverse cos inverse cos inverse cancel हो गया, sine inverse sine inverse cancel हो गया, तो two theta plus two theta four theta, but theta यहाँ से हम निकालेंगे, theta is tan inverse of x upon a.
<clears throat> So it is four times four times tan inverse of x upon a, ये y। तो अब y को डिफरेंशिएट करेंगे, dy by dx is four times one upon one plus x upon a का होल स्क्वायर tan में डाल करके और फिर वन अपॉन ए। तो इट इज फोर टाइम्स ये a square plus a square, तो ए स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, तो a square upon a square plus x square into one upon a. अब ये कैंसिल होगा तो ये four a upon a square plus x square, इस तरह से इसका आंसर आता है, इस तरह से इसका आंसर आता है और हम इस क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, x equal to cos inverse of one upon under root of one plus t square और y is sine inverse of under root of one plus t square. अब इसमें पूछा है dy by dx क्या होगा, तो ये रिजल्ट यूज करेंगे कि आ, इसमें कि sine inverse x plus cos inverse x की वैल्यू पाई बाई टू होती है। तो अगर मैं इन दोनों का ऐड कर दूं, बेसिकली x प्लस वाई कर दूं, तो आएगा sine inverse of, sorry cos inverse of one by one plus t square और plus sine inverse of one plus t square. तो अगर मैं ऐड करता हूं तो इसका आंसर पाई बाई टू आता है। तो basically x plus y is equal to pi by two. तो मुझे डिफ्रेंशिएट करना है दोनों साइड बेसिकली, तो मैं ऐसे करूंगा one plus d y by d x equal to zero. तो यहां से d y by d x की वैल्यू माइनस वन आती है और इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
अगला क्वेश्चन सेम है एकदम, बस थोड़ा सा चेंज है। तो x equal to cos inverse of one upon one plus t square, y equal to sine inverse of t upon under root of one plus t square. अब इसमें वो फॉर्मूला नहीं अप्लाई होगा क्योंकि इसमें एंगल अलग अलग है। हम क्या करते हैं, टी की वैल्यू लेते हैं कि आ, अगर टी को मैं tan थीटा ले लूं, टी को tan थीटा ले लूं, तो ट्राई करेंगे क्वेश्चन को, आया तो आया, नहीं आया तो देखते हैं। तो x equal to cos inverse of one upon one plus t square की जगह पे tan स्क्वायर थीटा और y equal to sine inverse of tan theta upon one plus tan square theta. तो cos inverse of one plus tan square theta होता है sec स्क्वायर थीटा, और sec स्क्वायर थीटा का रूट में डालेंगे तो sec थीटा, और y की value sine inverse tan theta upon sec theta. तो ये cos inverse one upon sec theta होता है cos थीटा, तो बच गए। और साइन इनवर्स ये tan थीटा को मैं लिख सकता हूँ sine theta upon cos theta, और ये sec थीटा को मैं बगल करके cos थीटा लिख सकता हूँ। अब यहाँ से मेरा जो लाइफ है x का और y का इजी हो गया। x equal to theta and y equal to theta, क्योंकि cos theta cos theta cancel और sin inverse sin cancel। तो x is, अगर मैं x, x is theta, तो थीटा, थीटा की वैल्यू tan इनवर्स t है, तो x is tan inverse t और y is also tan inverse t। तो मैं यहां से निकालूंगा dx upon dt, dx upon dt। अब मैं t के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा, इसका आएगा one upon one plus t square, और मैं यहां से निकालूंगा dy upon dt, ये भी आएगा one upon one plus t square. मुझे चाहिए dy upon dx, तो dy upon dx का फॉर्मूला है dy upon d t whole upon d x upon d t. अब dy upon d t का वैल्यू क्या आया, one upon one plus t square, और dx upon dt का one, one upon one plus t square, पूरा का पूरा कैंसिल हो गया और आंसर वन आ गया। तो इस क्वेश्चन को dy by D x की जो वैल्यू आएगी वो आएगी वन। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम आगे चलते हैं और आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन की कमी नहीं है। कह रहा है d by d x of a tan inverse x plus b log of x minus one upon x plus one equal to one upon x का power four minus one, then a plus two b पूछा है कि वैल्यू क्या होगी। ऑप्शन दिया हुआ है बट मैं ऑप्शन नहीं लिख रहा हूं। चलिए हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं। डिफरेंशिएट करने से पहले थोड़ा सा लॉजिक लगाएंगे। लॉग को स्प्लिट कर देंगे तो b log x minus one minus log x plus one equal to one upon x power four minus one. तो <clears throat> d by d x of, अब इसको मैं डिफरेंशिएट ही कर दूंगा अगर, तो मैं डायरेक्ट अंदर डिफरेंशिएट करना चालू कर देता हूं सम रूल लगा करके, सम और डिफरेंस रूल। तो ए बाहर आ जाएगा और tan इनवर्स का differentiation one plus x square upon में plus b times log of x minus one का one upon x minus one और minus b upon one upon x plus one equal to one upon x power four minus one. ठीक है, तो <clears throat> इसको अगर मैं, अ, ऐसा लिखूं कि ये a upon one plus x square है और प्लस बी कॉमन करके ये one minus x minus one minus x plus one था equal to one upon x power four minus one, तो a upon one plus x square plus b times ये x plus one minus of x minus one upon x minus one into x plus one.
one upon x power four minus one. तो a upon one plus x square plus ये तो two times two b upon x square minus one to one upon x power four minus one. दोनों का एलसीएम लिया जाए तो ये x power four minus one हो जाएगा और ये a times x square minus one plus two b times x square plus one equal to one upon x power four minus one. Compare करेंगे तो अब पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ए यहाँ से ए एक्स स्क्वायर और प्लस टू बी स्क्वायर, तो a plus two b x square के साथ में रहेगा minus, minus, uh, a <clears throat> minus a plus two b, अ, अकेला रहेगा और upon x power four minus one equal to one upon x power four minus one. तो कंपेयर किया जाए तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट जो है ए प्लस टू बी की वैल्यू जीरो होती है क्योंकि इस साइड नहीं है कोई, तो ए प्लस टू बी की वैल्यू जीरो होगी और हमारा ऑप्शन आ गया, हमें आंसर आ गया, जीरो आएगा आंसर। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।